जैन समाज के तीर्थ स्थल श्री सम्मेद शिखर जी को पर्यटन स्थल बनाने के विरोध में पूरे देश में ज्ञापन दिए जा रहे। इसी कड़ी में आज bhawani mandi के स्थानीय सकल जैन समाज ने शांतिपूर्ण रैली निकालकर उपखंड अधिकारी कार्यालय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व झारखंड के मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। इस दौरान रैली में जैन समाज के सैकड़ों महिला, पुरुषों व बच्चों ने भाग लिया, जो हाथों में विरोध दर्शाने वाले नारों से लिखी तख्तियां थामे हुए चल रहे थे। रैली में सभी पुरुषों ने सफेद वस्त्र व महिलाओं ने केसरिया साड़ी पहन रखी थी। प्रमोद नागौरी ने ज्ञापन का वाचन कर ज्ञापन सौंप उपस्थित सकल जैन समाज का आभार व्यक्त किया। bhawani mandi से skmedia के लिए ब्यूरो रिपोर्ट कपिल चौहान।
झारखंड सरकार में हमारा जैन का एक बहुत प्राचीन तीर्थ है सम्मेद शिखर जी के नाम से। अभी वहाँ की सरकार, लोकल सरकार व केंद्र सरकार ने मिलकर एक राय होकर उसको पर्यटन स्थल घोषित करने का प्रस्ताव पास किया है। पर्यटन स्थल पे सभी तरह के यात्री आते हैं जो खान पान से संबंधित होते हैं। हमारा जैन धर्म खान पान से दूर है, पवित्र स्थान है, वहाँ किसी प्रकार का कोई बुरा काम नहीं होता है। और अगर वहाँ पर्यटन आएंगे तो यात्री तो सब ठहरेंगे मेरेंगे, मौज मस्ती के लिए आते हैं, धर्म करने के लिए कोई नहीं आता। धर्म करने के लिए सिर्फ जैन समाज आता है और उस जैन धर्म जो उसको आघात पहुँचेगा इस पर्यटन के आने से।
बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को पृथ्वी बचाओ चैरिटेबल ट्रस्ट इंडिया का छठवां स्थापना दिवस राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय में मनाया गया। इस दौरान पौधारोपण कर व छात्रों को मिठाई खिलाकर ट्रस्ट संस्थापक फूलचंद वर्मा ने स्थापना दिवस को मनाया। इस अवसर पर ट्रस्ट संरक्षक कालूलाल सालेचा, राजेश बसवाल, पूर्व पार्षद विजय लक्ष्मी सालेचा, मंदसौर ट्रस्ट जिला अध्यक्ष सुरेश धाकड़, समाज सेवी पीरू खान, पवन मेघवाल, मुकेश वर्मा, लोकेश धाकड़, विद्यालय परिवार के जयश्री are Mumtaz B, Anupam Srivastava, Sheetal Srivastava, Jyoti Gupta, Bhupesh Pawar, Anita Nagar, Anju Vyas, Kiran Joshi, Lalit Nagar उपस्थित रहे। इस अवसर पर ट्रस्ट संस्थापक फूलचंद वर्मा ने उपस्थित छात्रों को जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से धरती का तापमान बढ़ता जा रहा, दिसंबर का महीना है लेकिन ऐसी कड़ाके की ठंड नहीं पड़ रही, जलवायु परिवर्तन के संकेत है। अगर आज से ही हम नहीं जागे तो आने वाले समय हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। सभी छात्रों को पौधारोपण व सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग नहीं करने का संकल्प दिलाया। ट्रस्ट के द्वारा अभी तक लगभग चौपन हजार पौधे का पौधारोपण किया व ट्रस्ट के द्वारा पूरे देश में पर्यावरण के प्रति जागरूकता हेतु अनेक विद्यालय व शहरों में पर्यावरण जागरूकता के संबंध में कार्यक्रम किए जा रहे हैं। bhawani mandi से skmedia के लिए ब्यूरो रिपोर्ट कपिल चौहान। राजकीय बिरला महाविद्यालय bhawani mandi में राज्य सरकार द्वारा संचालित जन कल्याणकारी फ्लैगशिप योजनाओं पर लिखित परीक्षा का आयोजन हुआ, जिसमें प्रथम स्थान पर Mohammad Kaif B S C second year, द्वितीय स्थान पर Yash Nirmal B S C second year व Sohail Khan B A second year रहे तथा तृतीय स्थान पर Alfez Tulla M S C P chemistry रहे। लिखित परीक्षा के प्रथम चरण में दो सौ सत्ताईस विद्यार्थियों ने भाग लिया तथा द्वितीय चरण में पैंतालीस विद्यार्थियों ने सम्मिलित हुए। bhawani mandi से skmedia के लिए रिजवान शेख।
भारतीय किसान संघ झालावाड़ के अध्यक्ष धन सिंह गुर्जर की अध्यक्षता में आज उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को झालावाड़ जिले के हजारों किसान किसान गर्जना रैली रामलीला मैदान नई दिल्ली में पहुंचे, जिसमें लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य मिले, किसान सम्मान निधि में बढ़ोतरी हो और समस्त कृषि आदान को जी एस टी से मुक्त रखा जाए आदि मांगों को लेकर जिले के हजारों किसानों ने दिल्ली में किसान गर्जना रैली में सम्मिलित हुए। जिला मंत्री मुकेश मेहर ने बताया कि समय रहते केंद्र सरकार किसानों के हित में सकारात्मकता रवैया अपनाए, नहीं तो भारतीय किसान संघ आगामी आंदोलन को बड़ा रूप तय करेगा। साथ ही ग्राम से शहर की ओर जाने वाले दूध, सब्जी, अनाज, दालें सहित अन्य खाद्यान्न सामग्री बंद करेगा। झालावाड़ जिले से प्रांतीय उपाध्यक्ष रघुनाथ सिंह सवावत, प्रांत उपाध्यक्ष राधेश्याम गुर्जर, संभाग उपाध्यक्ष सीताराम नागर, संभाग मंत्री कृष्ण पाटीदार, रामलाल दांगी, जिला प्रचार प्रमुख महेश मेहर, रामलाल दांगी, मुरलीधर पाटीदार, बजरंग लाल पटेल, केवल चंद्र कुलमी, महेश शर्मा, राजेंद्र वर्मा, पूरीलाल दांगी, महिला प्रमुख सज्जन भाई दांगी, कैलाश सेन सहित सैकड़ों कार्यकर्ता मौजूद रहे। झालावाड़ से SK media के लिए ब्यूरो रिपोर्ट रिजवान शेख। bhawani mandi शहर में बिगड़ती कानून व्यवस्था समेत विभिन्न मांगों को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं ने उपखंड अधिकारी व पुलिस उपाधीक्षक को ज्ञापन सौंपा। मंडल अध्यक्ष सुनीत दीक्षित ने बताया, bhawani mandi में भारतीय जनता पार्टी द्वारा बिगड़ती कानून व्यवस्थाओं को लेकर पुलिस उपाधीक्षक व पचपाड़ में राजगढ़ पेयजल यो, योजना के तहत शुद्ध पेयजल आपूर्ति व बिगड़ती सफाई व्यवस्था को लेकर उपखंड अधिकारी को ज्ञापन दिया है। दीक्षित ने कहा, पिपलाद नदी में शहर के नालों का पानी जाने व मांस की दुकान लगाने वालों लोगों द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को नालों में डालने की वजह से उसका पानी पिपलाद बांध में मिल रहा, जिसकी वजह से शहर लो मिलने वाला पानी पूरी तरह से दूषित पानी लोगों को मिल रहा, जिसके चलते लोगों को चर्म रोग जैसी समस्याओं से जूझना पड़ रहा। वहीं मिल द्वारा केमिकल युक्त पानी छोड़े जाने की वजह से भी पानी पूरी तरह से दूषित हो रहा। शहर में बिगड़ती कानून व्यवस्था के चलते शहर में लगातार बाइक चोरी हो रही। बाइक चोरी के चलते चोरों के हौसले बुलंद हो रहे। जहां कोई रिपोर्ट लिखवाने जाता है तो उसको जवाब मिलता है आपकी गाड़ी मिल जाएगी, पर अभी तक कोई भी बाइक व बाइक चोर पुलिस के हाथ नहीं लगा, जिसके चलते लोगों में भय बना है। लोग गाड़ी बाहर खड़ी करने से कतरने लगे हैं। इन सब बातों को देखते हुए सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा उपखंड अधिकारी व पुलिस उपाधीक्षक को ज्ञापन सौंपा गया। इस अवसर पर मंडल अध्यक्ष व शहर के कार्यकर्ता मौजूद रहे। bhawani mandi से SK media के लिए ब्यूरो रिपोर्ट कपिल चौहान।
राजगढ़ पेयजल व्यवस्था को भी लेकर और सरकार के खिलाफ जो नारेबाजी की है, आखिर क्या मामला है?
मामला ये है कि पिछले एक महीने में पिछले एक महीने में तैंतीस मोटरसाइकिलें चोरी हुई है और प्रशासन बिल्कुल नकारा सो रहा प्रशासन। खेतों पे मोटरें चोरी हो रही है, दुकानों पे चोरी हो रही है, किरानों की सामान की दुकानों पे चोरी हो रही है, नए मकान बन रहे हैं, वहाँ से जो सामान है वो चोरी कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन अपनी गहरी नींद में सोया हुआ है। इसलिए हमने आज ये ज्ञापन दिया है।
हमारी दिनचर्या में हम कई तरह के खतरों से घिरे हुए हैं। हर खतरे को हम टाल न सकें, पर उनको सामना करने के लिए हमें तैयार होना होगा। अगर सांप ने काटा होगा तो ऐसे लक्षण दिखाई देंगे: घाव के चारों ओर चमड़ी का लाल हो जाना और साथ के साथ सूजन आना। सांप के काटे हुए निशान के दो गड्ढे हैं तो समझ लीजिए कि वो जहरीला सांप था। गोलाकार या अर्धचंद्राकार आकार में दांतों का निशान दिखे तो चाहे वो जहरीला सांप न हो, पर जहरीला मानकर इलाज करवाना चाहिए। घाव के आसपास किसी भी चीज से नहीं बांधें और घाव पर कोई जड़ी बूटी नहीं लगाएं। घाव से विष को चूसने की कोशिश न करें। तुरंत घाव को साबुन और पानी से धोएं। सांप के काटे हुए मरीज को धैर्य देकर स्थिर बिठाएं, क्योंकि ज्यादा हिलने से जहर शरीर में तेजी से फैलने लगता है। इसलिए सांप के काटे अंग को एक लकड़ी से बांधकर अंग को स्थिर कीजिए और मरीज को जितनी जल्दी हो सके अस्पताल ले जाइए ताकि विषारोधक से इलाज किया जा सके।